Hello everyone, welcome to BrainShocks। मेरा नाम रजत है और इस वीडियो सीरीज में हम कर रहे हैं GATE Engg Maths के previous year questions all branches. हर वीडियो में हम पाँच क्वेश्चंस करते हैं। फिलहाल हमारा टॉपिक चल रहा है Eigen Values and Eigen Vectors। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, for the matrix four two two four the eigen value corresponding to the eigen vector one zero one one zero one is. तो मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। देखो A x is equal to lambda x, ठीक है, यहाँ से एक्स पता है हमें, लैम्डा पता चल जाएगा ना, मल्टीप्लाई करके देखते हैं। देखो four two two four one zero one one zero one, देखो मल्टीप्लाई करके क्या आएगा, चार सौ चार प्लस दो सौ दो छः सौ छः, यहाँ भी छः सौ छः, तो सिक्स कॉमन आ जाएगा, सेम वेक्टर में मिल गया, ठीक है। तो आइगन वैल्यू क्या आ जाएगी सिक्स, ठीक है। बाकी अगर हमें दोनों आइगन वैल्यू देखने हो तो देखो lambda one plus lambda two eight के इक्वल होना चाहिए, दूसरी आइगन वैल्यू टू आ जाएगी ना, दोनों का प्रोडक्ट सिक्स और टू ट्वेल्व होना चाहिए, सोलह माइनस फोर ट्वेल्व, ठीक है, सही है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for a given two cross two matrix A, it is observe that A into some vector is equal to minus one, one into minus one. तो पता चलेगा ना ये इसका ए का आइगन वेक्टर होगी ये दोनों, और ये आइगन वैल्यूज होगी वन और माइनस टू, ठीक है। तो ए मैट्रिक्स क्या है, ठीक है, तो इस क्वेश्चन में ना यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे भी और यहाँ पे, ठीक है। अब देखो इसको सॉल्व कर सकते हो आप सीधा कि, या तो अगर कुछ नहीं कंसेप्ट आता नहीं है जो मैं बताने वाला हूँ, कि आप सीधा इसको सॉल्व करके देख लो कि आइगन वैल्यूज वगैरह फिर चेक कर लेना, ठीक है। अ, या फिर ये भी कर सकते हो कि इस आइगन वैल्यू वेक्टर को यहाँ मल्टीप्लाई करो, अगर ए ये हुआ तो मल्टीप्लाई करते करते ये आ जाना चाहिए, ठीक है। नहीं तो सिंपल सा जैसे हमने पिछली वीडियोस में देखा, इसमें कंसेप्ट क्या है, वही डायगोनालाइजेशन वाला, कि हमें पता है कि ए मैट्रिक्स को हम डायगोनालाइज कर सकते हैं, ठीक है। ये किसके इक्वल आएगा, P inverse A into P, ठीक है। सिमिलरली ए किसके इक्वल आ जाता है, पी बी पी इनवर्स, ठीक है। यहाँ पे बी मैट्रिक्स कैसे बनती है, इसकी आइगन वैल्यूज से, जैसे मान लो minus one zero zero minus two, ठीक है। अब जिस ऑर्डर में मैंने ये लिखा ना आइगन वैल्यूज, उसी ऑर्डर में आइगन वेक्टर से पी मैट्रिक्स बनानी है, ठीक है। जैसे मान लो अब हर क्वेश्चन में minus one minus two minus one minus two है, तो मैंने माइनस वन माइनस टू लिखा, तो पी मैट्रिक्स क्या आएगी, माइनस वन के कोरस्पॉन्डिंग आइगन वेक्टर क्या है, वन माइनस वन, ठीक है। उसके लिए माइनस टू के लिए वन माइनस टू, और मुझे पी इनवर्स चाहिए। पी इनवर्स कैसे निकालेंगे, इन दोनों को इंटरचेंज करके माइनस टू वन, यहाँ साइन चेंज करके, ठीक है। और हमें डिवाइड करना है पी के डिटर्मिनेंट से, वो किसके इक्वल आ जाएगा, minus two minus minus one, यानी माइनस वन आ गया, ठीक है। तो माइनस वन से डिवाइड करना पड़ेगा, तो इसी में एडजस्ट कर देते हैं हम, two one minus one minus one, ठीक है, तो हमारी ए मैट्रिक्स किसके इक्वल आ जाएगी, पी जो कि है one one minus one minus two, B जो कि है minus one zero zero minus two, ठीक है, और P inverse two one minus one minus one, ठीक है, तो ऑप्शन आ जाएगा सी। ठीक है, चेक कर लो, अगर हमें ये पता है तो डायरेक्टली हम देख लेंगे। अच्छा यहाँ पे पी आनी चाहिए, पी बनी इन इससे, ठीक है, फिर बी मैट्रिक्स आनी चाहिए, वो हमें आइगन वैल्यू से बनी, ठीक है, फिर यहाँ पे पी इनवर्स हम चेक कर लेंगे क्या ये इसका इनवर्स है, तो वो डायरेक्टली हो जाएगा ना, इतना सबको लिखने की जरूरत I hope नहीं पड़ेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, the linear operation L X is defined by the cross product L X is equal to B cross X where B is zero one zero and X is X one X two X three. ठीक है, three dimensional vector. It means क्या है कि जो ये एक तरह से फंक्शन हो गया ना, ये क्या करता है, इसके अंदर कोई भी इनपुट एक्स वेक्टर देंगे वो बी वेक्टर से उसका क्रॉस प्रोडक्ट कर देगा। ठीक है, तो the three cross three matrix M of this operation satisfy, और एक three cross three matrix M है, अगर एम को भी इस वेक्टर से मल्टीप्लाई करूंगा तो भी वही चीज हो रही है जो बी क्रॉस एक्स से हो रही है। तो एम की आइगन वैल्यूज पूछी है हमसे। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम देखें कि क्या ऑपरेशन कर रहा है एल एक्स। ठीक है, तो हमें चाहिए बी क्रॉस एक्स करना है मुझे सबसे पहले, तो दो वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट यानी आई जे के, बी क्या है जीरो वन जीरो, एक्स क्या है X one X two X three. ठीक है, तो ये मेरे पास क्या आएगा आई कैप, साथ में आएगा एक्स थ्री, जे के लिए तो जीरो हो जाएगा, plus K cap zero minus X one. ठीक है, तो मेरे पास वेक्टर क्या मिला X three I cap minus X one K cap. ठीक है, तो अगर देखा जाए मैंने इनपुट दिया vector X one X two X three, output मिला मुझे X three zero minus X one, है ना, एक्स कंपोनेंट हो गया X three, Y component zero हो गया, Z component minus X one. तो basically L X is equal to M, M के साथ अगर मैं ये वेक्टर मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे क्या मिलने वाला है vector X three zero minus X one. तो एम मैट्रिक्स क्या होनी चाहिए, तो सिंपल से बन जाएगा, देखो X one X two X three, X three zero minus X one, ठीक है। अब देखो इस रो को इस कॉलम से मल्टीप्लाई करने पे एक्स थ्री मिलना चाहिए, तो इट मीन्स यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे वन। इस रो को इस कॉलम से मल्टीप्लाई करने जीरो मिलना चाहिए, तो जीरो जीरो जीरो। और इस रो को इस कॉलम से मल्टीप्लाई करने के बाद माइनस एक्स वन मिलना चाहिए, तो यहाँ पे माइनस वन जीरो जीरो, ठीक है। तो ये मैट्रिक्स आ गई एम, बस यहाँ तक निकालना था हमें। अब इसकी Eigen Values देखो, सम ऑफ Eigen Values क्या होना चाहिए, जीरो, वो सब इसमें जीरो है, इसमें बी में जीरो नहीं है, सी में नहीं है, तो ए और डी बचा, और प्रोडक्ट तो चलो दोनों में जीरो हो ही रहा है, ठीक है, तो हमें निकालना ही पड़ेगा। देखो तो लैम्डा आई माइनस एम का मोड किसके इक्वल आएगा, lambda zero minus one zero lambda zero one zero lambda equal to zero. तो lambda lambda square minus zero minus one zero minus lambda equal to zero, lambda cube plus lambda equal to zero, lambda lambda square plus one equal to zero. तो यहाँ से क्या आ गया, lambda is equal to zero, lambda square plus one it means plus minus iota, ठीक है। सिंपल सा सवाल था, ऑप्शन डी। मतलब थोड़ा बाकी क्वेश्चंस के मुकाबले थोड़ा सा अलग था, बट हाँ करने लायक था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if A is a square symmetric real matrix of dimension two n, dimension two n it means two n cross two n, ठीक है, डायमेंशन टू एन है। Then eigen values of A are, square symmetric matrix है रियल वैल्यूज के साथ, तो इसकी Eigen Values क्या आएंगी, रियल आएंगी, बट जरूरी नहीं कि डिस्टिंक्ट ही आए, ठीक है, ऑप्शन बी। तो हमें बस ये पता है कि रियल आएंगी, अब वो डिस्टिंक्ट हो सकती हैं नहीं हो सकती हम कह नहीं सकते। फॉर सिंपल सा एग्जांपल ले लेना कि वन, इसके लिए दोनों Eigen Values वन ही आएंगी, ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, रियल वैल्यूज है, ठीक है। कोई और एग्जांपल लोगे तो वहाँ पे डिस्टिंक्ट भी आ जाएंगे, ठीक है। बाकी बहुत सारे हमने पीछे क्वेश्चन देखे हैं जहाँ पे सिमेट्रिक मैट्रिक्स थी बट Eigen Values डिस्टिंक्ट थी, ठीक है, तो जरूरी नहीं है। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, मैट्रिक्स ए दी हुई है हमें, ए सेटिस्फाई द रिलेशन। अब देखो इसमें हम क्या करना है, कैले हैमिल्टन थ्योरम लगेगी कि इसमें हमें सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन चाहिए, लैम्डा आई माइनस ए का मॉड डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो, तो lambda plus three minus two plus one lambda minus zero का डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो, तो आ जाएगा lambda square plus three lambda plus two equal to zero, ठीक है। अब कैले हैमिल्टन थ्योरम क्या कहती है, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन में अगर आप लैम्डा को ए से रिप्लेस कर देंगे तो वो भी तो इसको सेटिस्फाई करेगी, तो A square plus three A plus two I equal to zero, ठीक है। अब देखो ये तो सेटिस्फाई नहीं हो रही, मतलब एक सेम नहीं है इसमें। देखो अगर मैं ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दूं तो ए बच जाएगा, A into A inverse identity matrix I आ जाएगा, identity into A inverse A inverse आ जाएगा equal to zero. Zero basically ये मैट्रिक्स होनी चाहिए, नल मैट्रिक्स, इसलिए ओ लिखा हुआ है, हमेशा ध्यान रखना, ओ ज्यादा बेटर है, ठीक है। तो ऑप्शन ए आ जाएगा, ठीक है। तो इसी के साथ पाँच क्वेश्चन हमारे खत्म होते हैं इस वीडियो के। किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो नीचे कमेंट कर सकते हो, और वीडियो कुछ सीखा हो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.